हेलो एवरीवन, आप सभी का home science let's crack it पर स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर वंदना गुप्ता और आज हम स्टार्ट करेंगे 101 नंबर क्वेश्चन से। 100 तक हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं जो कि पार्ट फोर में था। अब यहां से हमारा पार्ट फाइव स्टार्ट होता है। चलिए फिर 25 क्वेश्चन है, हम फटाफट सॉल्व कर लेते हैं। 101 नंबर क्वेश्चन है, Starch साधारण रूप में डैश टूटता है, यानी कि मुख में, छोटी आंत में, आमाशय या फिर बड़ी आंत में। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जो Starch है वो सिंपलेस्ट फॉर्म में कहां पर टूटता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है छोटी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन में। और एक चीज बता दें कि जो Starch का पाचन है वो यहाँ मुख से स्टार्ट हो जाता है। पाचन Starch का यहाँ से स्टार्ट हो, हो जाता है। और Starch में हमारे मुंह में जो सलाइवा होता है, लार जिसे बोलते हैं हिंदी में, तो उसमें टायलिन नामक एंजाइम होता है। टायलिन ये एक एंजाइम है जो कि Starch पर काम करता है और इसको तोड़ देता है किसमें, माल्टोज में। ओके, उसके बाद में आगे फर्दर प्रक्रिया होती है मुख से, फिर हमारे आमाशय, फिर छोटी आंत, फिर बड़ी आंत के द्वारा जो भी वेस्ट मटेरियल होता है, यानी जिसे हम मलत्याग बोलते हैं या फिर फीकल एक्सक्रीशन है, वो बड़ी आंत के द्वारा हो जाता है। तो इस तरीके से हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है। चलिए फिर आते हैं 102 नंबर क्वेश्चन पर। पार्कर के अनुसार आराम मानव व्यवहार का प्रेरणा मूल्य है। ये सत्य है, असत्य है, या फिर संबंधित नहीं है, या फिर विवादित है। तो इन्होंने जो कहा है, इन्होंने वैल्यूज का क्लासिफिकेशन दिया हुआ है, उसमें से ये है कि आराम मानव व्यवहार का प्रेरणा मूल्य है। ये बात बिल्कुल ही सही है। और यहाँ पर मैं आपको इनका क्लासिफिकेशन दिखा देती हूँ। ये है Parker's classification, biological values, economical values, affective values, social values, intellectual values, aesthetic values, moral values and religious values. ये पार्कर के जो वैल्यूज हैं उनकी क्लासिफिकेशन है। ओके, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निर्णय लेने में तीन चरण डैश द्वारा दिए गए, यानी कि जो डिसीजन मेकिंग है उसमें जो स्टेप्स दिए गए, तीन स्टेप दिए गए हैं, वो किसके द्वारा दिए गए? ओगेल, जॉन डेवी, स्वामीनाथन या फिर श्रीलक्ष्मी। तो यहाँ पर जॉन डेवी के द्वारा इसको दिया गया है। ये जॉन, जॉन डेवी वही है, D E W E Y. Okay, चलिए अब आते हैं 104 नंबर क्वेश्चन पर। डैश एक संसाधन है जिसे हम सभी साझा करते हैं, हालांकि या उनमें से एक भी है जिसके प्रति हम सामान्यतः लापरवाह रहते हैं, धन, समय, ऊर्जा या फिर जल। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है रिसोर्सेज के बारे में। संसाधन का मतलब है रिसोर्सेज।
ओके, जो कि हमने पढ़ा है ह्यूमन रिसोर्सेज और नॉन ह्यूमन, मानव और जो है दूसरा नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज, गैर मानव संसाधन। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा रिसोर्स है जो कि हम सभी आपस में शेयर तो करते हैं लेकिन हम उसके लिए, उसके प्रति लापरवाह होते हैं, केयरलेस रहते हैं, तो वो क्या है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है समय। आप सभी जानते हो समय हम आपस में शेयर करते हैं लेकिन उसके प्रति हम हमेशा जो है लापरवाह रहते हैं। फिर आता है, इसीलिए कहा जाता है कि समय मूल्यवान होता है, एक बार समय जाता है तो दोबारा नहीं आता है। चलिए फिर 105 नंबर क्वेश्चन है, operation chart एक कार्य को करने में प्रयुक्त विधि का चरण दर चरण वर्णन करता है। तो यहाँ पर इसका मतलब है step by step, step by step description. Okay, तो यहाँ पर जो operation chart है ये सब क्या है, टेक्निक्स हैं, वर्क सिंप्लीफिकेशन की टेक्निक्स हैं। जो process chart, operation chart, pathway chart, ये सारे चार्ट हैं, ये सब जो है टूल टेक्निक है। ठीक है, तो यहाँ पर है कि कौन सा चार्ट, operation chart पूछा कहा जा रहा है। यहाँ पर operation chart जो है वो स्टेप बाय स्टेप डिस्क्रिप्शन देता है किसी भी कार्य को करने में। तो ये सत्य है, असत्य है, संबंधित नहीं है, फिर विवादित है, तो ये फिर असत्य है। क्योंकि जो operation chart होता है उसमें क्या होता है, उसमें केवल हैंड मूवमेंट दर्शाया जाता है, हैंड मूवमेंट। ठीक है, यानी कि हमारे दोनों हाथ जो लेफ्ट और राइट हैंड है वो किस किस दिशा में जा रहे हैं, उनका मूवमेंट कैसा हो रहा है, गतिशीलता क्या है, इसको जो है शो किया जाता है, दर्शाया जाता है। ठीक है, जबकि जो स्टेप बाय स्टेप डिस्क्रिप्शन है ये किसमें दिया जाता है, ये Process chart में दिया जाता है, Process chart में दिया जाता है। ओके, और यहाँ पर जो operation chart है इसमें हैंड मूवमेंट होता है और इसमें जो है तीन सिंबल्स का यूज किया जाता है। तीन सिंबल होते हैं जिसमें कि एक जो है त्रिभुज होता है, स्मॉल सर्कल होता है और लार्ज सर्कल होता है। तो तीन सिंबल होते हैं, त्रिभुज, स्मॉल सर्कल और लार्ज सर्कल, ये तीन सिंबल्स होते हैं और ये सब जो है हैंड मूवमेंट्स को दर्शाते हैं। ओके, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 106 नंबर क्वेश्चन है, डैश आय संतोष का वो प्रवाह है जो प्रतिदिन के अनुभवों से उत्पन्न होता है, आत्मिक, धन, वास्तविक या फिर गुणवत्ता। तो यहाँ पर पूछा गया है कौन सी ऐसी आय है जो है जो संतोष यानी कि फ्लो ऑफ सेटिस्फैक्शन है जो कि हमें डेली के जो भी एक्सपीरियंस होते हैं उनसे प्राप्त होता है। कौन सा ऐसा संतोष है जो कि हमें जो रोज के एक्सपीरियंस हैं, अनुभव हैं, उससे हमें प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पर आत्मिक धन, आत्मिक का यहाँ इसको होगा स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल। ओके, धन, मनी, वास्तविक का मतलब हो गया यहाँ पर रियल इनकम से मतलब है, गुणवत्ता का मतलब हो गया क्वालिटी। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आत्मिक, क्योंकि देखिए यहाँ पर रियल इनकम नहीं होगा, क्योंकि रियल इनकम में भी क्या होता है, सॉरी रियल इनकम नहीं, साइकिक इनकम में होता है फ्लो ऑफ सेटिस्फैक्शन होता है, जो कि हमें गुड्स एंड रिसोर्सेज के द्वारा, गुड्स एंड सर्विसेज के द्वारा प्राप्त होते हैं। और जो रियल इनकम होते हैं वो क्या होता है, flow of goods and services, जो कि हम इनकम यानी कि धन को खर्च करने पर हमें प्राप्त होता है। और इसमें जो रियल इनकम है इसमें एक चीज और आती है, कम्युनिटी रिसोर्सेज भी इसके अंदर में आ जाते हैं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं। कम्युनिटी रिसोर्सेज का मतलब है जैसे पार्क हो गए, हॉस्पिटल हो गए, ठीक है, मतलब ऐसी चीजें जो कि जहाँ पर हर कोई जा सकता है, पूरी कम्युनिटी जा सकती है। जैसे पार्क वगैरह है तो वहाँ पर हमें पेमेंट नहीं करना, पैसा नहीं देना पड़ता है, पार्क में हम ऐसे ही घूम सकते हैं, ठीक है। कई सारी ऐसी चीजें हैं तो वहाँ पर हम घूम सकते हैं। हॉस्पिटल है तो वहाँ पर भी हम ऐसे जा सकते हैं, अगर इलाज नहीं कराना है तो आप ऐसे ही जा करके पता कर सकते हो, तो उस पर कोई चार्ज नहीं लगता है। तो ऐसे कम्युनिटी रिसोर्सेज जो है वो आपके रियल इनकम के अंतर्गत आते हैं। तो जितने भी flow of goods and services है रियल इनकम में आते हैं, फ्लो ऑफ सेटिस्फैक्शन है वो साइकिक इनकम होता है। और मनी इनकम तो आपको पता ही है, मनी इनकम का मतलब है जो कि हमें सैलरी, वेजेस या फिर रेंट के रूप में प्राप्त होते हैं। ओके, वो सब आपके धन के रूप में, पैसे, रुपया, कॉइन, इनके रूप में प्राप्त होते हैं, वो मनी इनकम होता है। तीन टाइप के इनकम होते हैं, मनी, रियल और साइकिक। तो यहाँ पर जो है साइकिक इनकम नहीं होगा, ऑप्शन भी नहीं दिया हुआ है, ठीक है। अब 107 नंबर क्वेश्चन है, डैश आवश्यक रूप से उपलब्ध अवसरों पर आधारित कार्य योजना का निरूपण है। अब यहाँ पर जो निरूपण का मतलब है वो है फार्मुलेशन, फॉर्मुलेशन। तो यहाँ पर मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपके जो भी हिंदी है, टफ हिंदी हिंदी दी हुए हैं उसके इंग्लिश में बता दूं। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आवश्यक रूप से उपलब्ध अवसरों पर आधारित कार्य योजना का निरूपण है, यानी कि जो भी अवेलेबल अपॉर्चुनिटी है आपके पास में, जो उपलब्ध अवसर है आपके पास में, उसी के आधार पर या फिर उसी के अनुसार जब आप किसी भी आ, काम की प्लानिंग करते हैं, कोई भी कार्य योजना को फॉर्मुलेट करते हैं, बनाते हैं कार्य योजना, तो उसको क्या कहते हैं? तो आयोजना कहते हैं, स्वीकार करना, कार्य करना या फिर चुनना। तो ऑब्वियसली उसको प्लानिंग कहेंगे। आयोजना का मतलब हो गया प्लानिंग। तो जो भी हमारे पास चीजें हैं, जो भी उपलब्ध संसाधन या फिर कहें अवसर हैं, अपॉर्चुनिटीज हैं, उन्हीं के आधार पर हम जो कार्य योजना तैयार करते हैं उसको प्लानिंग कहते हैं। फिर आता है 108 नंबर क्वेश्चन, डैश मानद मानक वृहद स्तर पर समुदाय द्वारा स्वीकृत नहीं है, परंपरागत, एडी दोनों, ना तो ए और ना ही डी, परिवर्तनशील। तो मानक यहाँ पर स्टैंडर्ड की बात की जाती है, मानक का मतलब है स्टैंडर्ड।
ठीक है, अब यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा ऐसा स्टैंडर्ड है जो कि कम्युनिटी लेवल पर, कम्युनिटी में लार्ज लेवल पर, बृहद स्तर का मतलब हो गया कि बड़े लेवल पर जो है स्वीकार नहीं किया जाता है। तो जो स्टैंडर्ड है वो दो प्रकार के होते हैं, परंपरागत एक होता है और दूसरा परिवर्तनशील होता है। परंपरागत का मतलब है कन्वेंशनल, परंपरागत को इंग्लिश में कहते हैं कन्वेंशनल स्टैंडर्ड, और परिवर्तनशील का मतलब हो गया फ्लेक्सिबल स्टैंडर्ड। ओके, तो दो टाइप के ये स्टैंडर्ड होते हैं, कन्वेंशनल और परिवर्तन, ये फ्लेक्सिबल। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है जो कि हमारे समुदाय के द्वारा स्वीकार नहीं किया जाता है तो वो है परिवर्तनशील, यानी कि फ्लेक्सिबल जो स्टैंडर्ड है, यानी कि हम जैसी हमारी जरूरत होती है, नीड होती है, समस्या होती है, उसके अनुसार जो है हम परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है, फ्लेक्सिबल रहते हैं। ले, और ये हमारे अभी समाज के द्वारा इसको एक्सेप्ट नहीं किया गया है। अभी हमारे यहाँ परंपरागत स्टैंडर्ड ही चल रहे हैं, जैसे जो कि पीढ़ी दर पीढ़ी फॉलो किया जाता है। बहुत सारे ऐसे नॉर्म्स हैं, बहुत सारे ऐसे रीति रिवाज हैं जो कि पीढ़ी दर पीढ़ी हमारे यहाँ जो है उसको अभी तक फॉलो किया जा रहा है और उसी को जो है पूरी कम्युनिटी के द्वारा स्वीकार किया जाता है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 109 नंबर क्वेश्चन है, एक बालक की शिक्षा डैश निर्णयों का उदाहरण है, यानी कि जो बालक की शिक्षा है वो किस निर्णय का उदाहरण है, एग्जाम्पल है, परिणाम का, सामूहिक, व्यक्ति के और या फिर तकनीकी। तो सामूहिक निर्णय ऑब्वियसली बच्चे को जब हम पढ़ने के लिए भेजते हैं तो उसमें पेरेंट्स का यानी कि मम्मी पापा, घर में जो और सदस्य हैं उनमें आपस में डिस्कशन होने के बाद ही बच्चे को भेजा जाता है एजुकेशन के लिए। फिर है कार्य के सरलीकरण को कार्य करने की साधारणतम, सरलतम और शीघ्रतम विधि को सचेत होकर ढूँढने के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। ये किसने कहा? निकल डॉर्सी ने कहा, ग्रॉसम क्रैंडल ने कहा, वर्गीज ओगल ने कहा या फिर एलिजाबेथ हरलॉक ने कहा। तो यहाँ पर जो ये परिभाषा है वो ये कह रही है कि जो कार्य सरलीकरण है यानी कि वर्क सिंप्लीफिकेशन है, तो उसको आप कितने सरलतम यानी कि कितने सिंपलेस्ट, सरलतम का मतलब हो गया इजीएस्ट और शीघ्रतम का मतलब हो गया quickest, quickest way to do a task. Okay, यानी कि कोई भी टास्क आपको करना है, कोई भी कार्य करना है, तो उसको आप कितने सिंपल तरीके से, कितने सरलतम यानी कि इजी से और इजी वे में और क्विक यानी कि जल्दी आप कर सकते हो, उसको कार्य सरलीकरण कहा जाता है। ये किसने कहा? तो ये कहा है निखिल एवं डॉर्सी ने कहा है। और आप जानते ही हो ये क्या है, वर्क सिंप्लीफिकेशन में जो है classes of change दिए गए हैं, ठीक है, उसमें मंडल ने पांच दिए हुए हैं और ग्रॉस एवं क्रैंडल ने उसको तीन में समराइज कर दिया है। ठीक है, फिर 111 नंबर क्वेश्चन है, तीन मुख्य शरीर भारों को संरेखण में लेना डैश, ये सिद्धांत डैश पर लागू होता है। देखिए अब यहाँ पर आ गया classes of change. तीन मुख्य शरीर भारों को संरेखण का मतलब हो गया स्ट्रेट लाइन में लेना, स्ट्रेट लाइन में संरेखण का मतलब है कि एक सीधी रेख में, एक सीधी रेख में, स्ट्रेट लाइन में लेना। जो भी हमारे शरीर के तीन मुख्य भार हैं उनको एक सीधी रेखा में लेना, ये किस सिद्धांत पर लागू होता है? शारीरिक स्थिति में परिवर्तन, उत्पादन क्रम में परिवर्तन, निर्मित उत्पाद में परिवर्तन या फिर कच्चे पदार्थ में परिवर्तन। तो यहाँ पर मैं इसको इंग्लिश में लिख देती हूँ, शारीरिक, सॉरी यहीं पर लिख देती हूँ, ज्यादा इजी होगा। ठीक है, स्ट्रेट लाइन आप समझ गए, संरेखण का मतलब हो गया स्ट्रेट लाइन। ओके, शारीरिक स्थिति में परिवर्तन ये है changes, changes of body position, of in ज्यादा बेटर रहेगा, चेंजेस इन बॉडी पोजीशन। उत्पादन क्रम में changes in production sequence, production sequence, okay. फिर है निर्मित उत्पाद में चेंजेस इन फिनिश्ड प्रोडक्ट, और ये है चेंजेस इन रॉ मटेरियल। ठीक है, इसमें एक और है, ये तो चार हो गए, एक और है changes in, uh, working arrangement, working arrangement, tools and equipment. Okay, तो ये जो पांच classes of change दिए गए हैं ये मुंडल के द्वारा दिए गए हैं। वर्क सिंप्लीफिकेशन में जो फाइव classes of change दिए गए हैं ये मुंडल के द्वारा दिए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो पूछा गया है कि तीन शरीर के मुख्य भारों को एक रेखा में लेना, स्ट्रेट लाइन में लेना, ये किस सिद्धांत पर लागू होता है? ऑब्वियसली बॉडी पोजीशन, तो यहाँ पर शारीरिक स्थिति में परिवर्तन पर लागू होगा। ओके, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पर। माली की सेवा मजदूरी है, जबकि बैंक मैनेजर की सेवा क्या है? पुरस्कार, ऋण, वेतन या फिर बोनस। तो ऑब्वियसली बैंक मैनेजर जो सेवा देता है उसके बदले वेतन लेता है। फिर है 113 नंबर क्वेश्चन, डैश नियोजन में महत्वपूर्ण आवश्यकताओं की उपेक्षा की जाती है। उपेक्षा का मतलब है इग्नोर किया जाता है उसको, ठीक है, तो कौन सी प्लानिंग में, किस प्लानिंग में जो हमारी महत्वपूर्ण आवश्यकताएं हैं वो इग्नोर हो जाती हैं? मानसिक, लिखित, अर्धलिखित या फिर कोई नहीं। तो ऑब्वियसली मानसिक नियोजन, यानी कि आप जो साइकिक प्लानिंग करती हो, मानसिक योजना तैयार करते हो, अपने दिमाग में जो योजना आप बनाते हो, तो उसमें ऐसा हो जाता है जो हमारी महत्वपूर्ण आवश्यकताएं हैं, नीड्स हैं, उसको हम स्किप कर देते हैं या फिर भूल जाते हैं या फिर इग्नोर कर देते हैं। लेकिन अगर आप प्लानिंग जो कर रहे हो उसको लिखित वे में कर रहे हो, यानी कि लिख करके बना रहे हो, तो वो अगर आप भूल भी गए तो उसको देख करके आपको याद आ जाएगा कि हाँ आपको क्या क्या चीजें कैसे कैसे करनी है। ओके, तो लिखित जो अगर आप योजना तैयार करते हो तो वो उसमें आपकी जो महत्वपूर्ण आवश्यकताएं हैं वो इग्नोर नहीं होती, लेकिन मानसिक प्लानिंग में उसमें हो सकती हैं क्योंकि हम भूल भी सकते हैं इसको। अब आता है 114 नंबर क्वेश्चन, डैश के अनुसार मनुष्य का आवास बाह्य तत्वों से सुरक्षा से अधिक बहुत कुछ होता है। ग्रॉसम क्रैंडल ने कहा, बेयर अगन सेटेसिक ने कहा या नीरू गर्ग ने? तो इसे बेयर ने कहा है। उन्होंने कहा है कि जो हमारा घर होता है वो सिर्फ बाह्य तत्वों से सुरक्षा नहीं करता बल्कि उसके अलावा भी बहुत सारे काम करता है, यानी कि हमें और कई सारी सुरक्षा प्रोवाइड करता है। फिर है 115 नंबर क्वेश्चन है, डैश बल्ब टेबल लैंप में प्रयुक्त होते हैं, तापदीप, प्रतिदीप्त, ट्यूब या फिर मीज। अब यहाँ पर तापदीप्त का मतलब है इनकैंडेसेंट, प्रतिदीप्त का मतलब है फ्लोरोसेंट, फ्लोरोसेंट, ओके, और ये तो ट्यूब और टेबल हो गया। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जो टेबल लैंप में बल्ब लगा होता है तो उसमें वो कौन सा होता है, इनकैंडेसेंट होता है, फ्लोरोसेंट होता है या फिर ट्यूब मेज होता है। तो, तो हटाई दीजिए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है इनकैंडेसेंट होता है। अभी दोनों में डिफरेंस क्या है, जो इनकैंडेसेंट होता है इसमें जो आपने बल्ब देखे होंगे जिसमें कि अंदर फिलामेंट्स लगे होते हैं, ठीक है, तो जो बल्ब में फिलामेंट लगा होता है, जब वो फिलामेंट खूब गर्म हो जाता है, खूब हीट हो जाता है, तो उसकी वजह से जो रोशनी प्राप्त होती है, निकलती है, वो जो है आपका इनकैंडेसेंट बल्ब से निकलती है, उसे इनकैंडेसेंट बल्ब कहते हैं, जिसमें कि फिलामेंट हीट हो करके जो है रोशनी देता है, ठीक है। और जो फ्लोरोसेंट बल्ब होते हैं इनमें क्या होता है, फ्लोरोसेंट बल्ब आपने देखा होगा, घरों में भी आपके लगे होंगे, तो उसमें क्या होता है, इसमें गैस निकलती है, गैस डिस्चार्ज होती है, उससे लाइट प्रोड्यूस होती है, उससे तब हमको प्रकाश मिलता है। तो इसमें जो है गैस डिस्चार्ज होती है, ठीक है, और ये जो गैस है वो है मरकरी, ओके। और इसमें क्या होता है, जो फिलामेंट है वो हीट होता है, और उससे लाइट प्रोड्यूस होती है। ओके, तो टेबल लैम्प में आपने देखा होगा फ्लोरोसेंट बल्ब का यूज नहीं होता है, उसमें इनकैंडेसेंट बल्ब का यूज होता है। पहले भी हम ज्यादातर इसी का यूज करते थे। अब है, अब जो कि इनकैंडेसेंट बल्ब है वो ज्यादा जो है एनर्जी लेता है, मतलब ज्यादा जो है पावर सप्लाई की जरूरत पड़ती है उसको, और जो फ्लोरोसेंट बल्ब है वो कम सप्लाई में भी चलता है। फिर 116 नंबर क्वेश्चन है, डैश रंग का नाम दर्शाता है, प्रकाश, वर्ण, मान, गहराई। ये है ह्यू, वैल्यू, इंटेंसिटी। ओके, अब देखिए यहाँ पर कलर का, रंग का नाम तो ये, ये उसका होगा ह्यू। ह्यू का मतलब होता है रंग का नाम है ह्यू। वैल्यू का मतलब है लाइटनेस और डार्कनेस, डार्कनेस, और इंटेंसिटी का मतलब है ब्राइटनेस और डलनेस और डलनेस। ओके, तो ये होता है, ये तीनों चीजें होती हैं, ह्यू, वैल्यू और इंटेंसिटी। फिर है फूलों की व्यवस्था का उद्देश्य चारों ओर खुशी, जीवन और सौंदर्य भरना है, ये किसने कहा? ए एच रट, रहीना बेगम, श्रीलक्ष्मी या फिर सुमति मुदाम्बिक। तो ये ए एच रट ने कहा है। फिर आता नेक्स्ट क्वेश्चन, बुफे के लिए मेनू इस प्रकार होनी चाहिए कि मेहमान उसे डैश से खा सकें। तो साधारण रूप में होना चाहिए, सरलतम होना चाहिए, कठिनाई या फिर महत्वाकांक्षा। तो कठिनाई महत्वाकांक्षा कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर हो गया सरल, यानी कि बुफे में जो मेन्यू है वो ऐसा हो जिससे कि उसे जो मेहमान है सरलता से आसानी से खा सके। फिर है आठवें हफ्ते से जन्म तक भ्रूण क्या कहलाता है? फीटस, भ्रूण, युग्मनज या फिर अंड। अब यहाँ पर फीटस और भ्रूण तो लिखा ही है, भ्रूण का मतलब हो गया एम्ब्रियो और युग्मनज का मतलब है जाइगोट और अंड है ये एग, ओवम कह सकते हैं। तो आठवें हफ्ते से यानी कि जो एट्थ वीक से जन्म तक का जो भ्रूण होता है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है फीटस कहलाता है। ठीक है, अब इसमें ये क्या है, prenatal period जो होता है उसके तीन भाग हैं prenatal period के, prenatal period के यानी कि बच्चे के जन्म होने से पहले तक का। तो ये इसमें तीन होते हैं। एक तो सबसे पहला जो आता है वो है पीरियड ऑफ ओवम, ओके, दूसरा है पीरियड ऑफ एम्ब्रियो और तीसरा है पीरियड ऑफ फीटस। ठीक है, अब जो पीरियड ऑफ ओवम होता है ये कॉन्सेप्शन से लेकर यानी कि गर्भधारण से लेकर के कब तक का होता है, टू वीक तक का होता है, दो सप्ताह। ओके, और जो एम्ब्रियो होता है पीरियड ऑफ एम्ब्रियो ये होता है टू वीक्स, यहाँ पर थ्री वीक्स से लेकर के ये होता है एट्थ वीक तक। ओके, और ये जो है नाइन वीक से लेकर बर्थ तक होता है। ओके, तो यहाँ पर नाइन वीक या फिर एट्थ वीक है, तो कोई उसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो ये तीन जो है पार्ट होते हैं prenatal period के, तीन भागों में डिवाइड इसको किया जाता है। ओके, तो इसमें जो जन्म तक का पूछा गया है वो पीरियड ऑफ फीटस या फिर फीटस कहेंगे। फिर है शरीर में कार्य पर भोजन के अध्ययन को डैश के रूप में परिभाषित किया गया है, विज्ञान, भोजन विज्ञान, आहार या फिर पोषण। तो शरीर में कार्य पर भोजन, इसका मतलब ये है यहाँ पर कहने का कि जो भोजन हम खाते हैं वो हमारे शरीर में कैसा काम करता है, तो उस पर जो स्टडी की गई, अध्ययन की गई है कि भोजन का हमारे शरीर में क्या काम है। अब इसका मतलब भोजन में जो भी पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट्स हैं, carbohydrate, protein, fat, vitamin, mineral, वो हमारे शरीर में कैसा काम करते हैं, तो उस पर जो अध्ययन हुआ है उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं न्यूट्रिशन या फिर पोषण हिंदी में। ओके, ये आपने पढ़ा ही होगा, स्टार्टिंग में ही हमको ये डेफिनेशंस पढ़ते हैं। फिर 121 क्वेश्चन है, मानव दूध के 100 ml डैश ग्राम प्रोटीन होता है, यानी कि ह्यूमन मिल्क के 100 ml में कितने ग्राम प्रोटीन होता है, तो ये होता है 1.1 ग्राम, कहीं कहीं 1 ग्राम भी लिखा हुआ है। फिर है अनियमित आंत्र रिक्तता या फिर गैर रिक्तता डैश कहलाता है। अनियमित आंत्र रिक्तता ये है इर्रेगुलर, इर्रेगुलर बॉवेल एम्पटिंग। ओके, तो इसमें क्या होता है, अतिसार, यानी कि ये है डायरिया, अतिसार का मतलब डायरिया, पैचिस का मतलब डिसेंट्री, और कब्ज तो ये कॉन्स्टिपेशन, ये आपको वैसे पता होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर पूछा गया है कि जो इर्रेगुलर बॉवेल एम्पटी होती है, अनियमित आंत रिक्तता होती है, उसको क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं कब्ज। कॉन्स्टिपेशन में क्या होता है कि हमारा जो है मल त्याग अच्छे से नहीं हो पाता है, इस वजह से हमें कॉन्स्टिपेशन की, कब्ज की प्रॉब्लम हो जाती है। डायरिया में क्या होता है, लूज स्टूल्स आने लगते हैं और फ्रिक्वेंटली आते हैं। ओके, और पैचिस में क्या होता है, ये जो है स्टूल्स जो होते हैं उसमें ब्लड आने लगता है, तो उसको डिसेंट्री कहते हैं। ओके, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पर। 123 नंबर है, विशिष्ट पदार्थ के प्रति ऊतकों की प्रतिक्रिया क्या कहलाती है, एक्जिमा, एलर्जी, फिट्स या फिर टिटनेस। विशिष्ट पदार्थ यानी कोई स्पेसिफिक एलिमेंट है उसके प्रति जो हमारे टिश्यूज हैं जो रिएक्ट करते हैं उसके प्रति, वो क्या कहते हैं उसको, तो उसको कहते हैं एलर्जी। फिर आता है 124 नंबर, डैश एक बच्चे की शारीरिक, भावनात्मक और बौद्धिक क्षमता को विकसित करता है। शारीरिक यानी कि फिजिकल, भावनात्मक यानी कि इमोशनल, और बौद्धिक का मतलब हो गया इंटेलेक्चुअल।
ओके, तो ये तीनों विकास किस कैसे होते हैं? खेल से होते हैं, खाने से होते हैं, चिल्लाने से होते हैं, अनुपूरक लेने से होते हैं, तो ये खेल से होते हैं। ये पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। अब लास्ट क्वेश्चन है, कश्मीर कढ़ाई को क्या कहते हैं? हेरिंगबोन, पश्मीना, फेरिडा या फिर कशीदा। तो कश्मीर कढ़ाई को कशीदा कहते हैं, ठीक है। कशीदा क्या होती है? एम्ब्रॉयडरी होती है। और यहाँ पर पश्मीना है, ये भी कश्मीर का ही है, लेकिन पश्मीना क्या होता है? शॉल होता है और ये ऊन से बनता है। ओके, ये भी कश्मीर का ही है। हेरिंगबोन तो बुनाई है, वीव है, ठीक है। ये हेरिंगबोन मछली होती है, उसी के शेप में होता है, ठीक है। ट्विल भी इसमें भी यूज किया जाता है। ओके, चलिए फिर यहाँ पर ये सारे क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। 125 क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं और ये जो पीडीएफ है वो सारे हम टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देंगे, वहां से आप इसको डाउनलोड करके तैयारी कर सकते हो। बस अच्छे से तैयारी करते रहिए, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए और तैयारी बस प्रॉपर करते रहिए। जितने भी क्वेश्चन है उनको अच्छे से सॉल्व करते रहिए और उसके सारे ऑब्जेक्टिव्स यानी कि जो चार ऑप्शन दिए गए हैं जिस तरीके से हम सॉल्व करवाते हैं उस तरीके से जो भी क्वेश्चन आप सॉल्व करते हो, कहीं से भी सॉल्व करते हो बुक्स वगैरह से, तो उसके सारे ऑप्शंस को सॉल्व जरूर करिए, क्योंकि ये चार ऑप्शन होते हैं। चार ऑप्शन से अगर आप चारों ऑप्शन को आपने पूरी फुली प्रिपेयर कर लिया तो आपके चार पॉइंट्स जो है आराम से, चार टॉपिक आपके आराम से जो है क्लियर हो जाएंगे। ओके, और क्योंकि इसी में से जो क्वेश्चन होते हैं उसी में से घुमा फिरा करके इधर उधर तोड़ मरोड़ करके क्वेश्चन पूछा जाता है, कहीं अलग से तो क्वेश्चन आता नहीं है। तो इसी वजह से इसको आपको बहुत अच्छे से इसको तैयार करना होगा हर एक क्वेश्चन को। ओके, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दें, सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अभी नए हैं तो फिर इसको सब्सक्राइब कर लें और ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें कि लाइक्स करें, क्योंकि व्यूज तो रहते हैं लेकिन उसके साथ में लाइक्स कम रहते हैं। तो अगर आप देख रहे हो तो छोटा सा बटन है उसको क्लिक करना है, बस क्लिक कर दीजिए। ओके, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye and take care.